Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आपके dianthus flower का भी कुछ यही हाल हुआ होगा। सभी जो flower हैं वो ड्राई अप हो चुके होंगे, या उनके ऊपर जो सीड पॉड है वो आने शुरू हो गए होंगे, या flower जो है वो स्पेंट हो चुके होंगे। तो अब ये सवाल उठता है, क्या इसके ऊपर दोबारा flower आ सकता है? क्या ये दोबारा बहुत ही ब्यूटीफुल ब्लूम कर सकता है? और अगर कर सकता है तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, किस तरह के एटमॉस्फेयर में इसको जो है वो रखना पड़ेगा हमको कि ये ज़्यादा ब्लूम कर पाए। तो यही सीक्रेट टिप्स जो है आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा, और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारा dianthus का प्लांट है जो ड्राई अप हो चुका है। तो सबसे पहला जो केयर टिप्स है, हार्ड प्रूनिंग। तो इस प्लांट के हमें हार्ड प्रूनिंग करनी है और लगभग ऊपर मैं कहूँ कि दो इंच के जो स्टैक है, दो से तीन इंच का जो स्टैक है आपको छोड़ देना है। उसके अलावा जितनी भी ब्रांचेज है उन सबको आपको कट कर देना है। और देखिए मेरा इस गमले के अंदर जो है वो दो से तीन कलर के जो flower हैं वो ज़्यादा भी हैं, वो प्लांट जो है इसके अंदर लगे हुए हैं, क्योंकि मैंने एक गमले में ज़्यादा प्लांट जो है वो ग्रो कर रखे हैं। तो सबसे पहला जो काम आपको करना है वो है हार्ड प्रूनिंग। हार्ड प्रूनिंग करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जो flower स्पेंट हो चुके हैं उन ब्रांचेज के ऊपर दोबारा नए flower जो है वो नहीं आते हैं। तो इसके लिए हम इसकी हार्ड प्रूनिंग जो है वो करनी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये हार्ड प्रूनिंग जो है मेरी हो चुकी है। तो फर्स्ट टिप ये है कि इसकी हार्ड प्रूनिंग जो है वो आपको कर देनी है। और आसपास में जितने भी ड्राई अप लीफ जो सूखे पत्ते आपको नज़र आ रहे हैं वो सारे के सारे जो है आपको रिमूव कर देने हैं। ये देखिए, ये जितनी भी सूखे पत्ते हैं इन सबको आप हटाइए, सारे निकाल दीजिए। अगर कोई ड्राई अप ब्रांच आपको नज़र आए तो वो भी आपको जो है वो रिमूव कर देनी है। तो इन उसके बाद आपको क्या करना है, जो सेकंड केयर टिप्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, गुड़ाई। साइडों में आपको जो है वो इसकी देखिए यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा ये मिट्टी, आ, तो आपको गुड़ाई कर देनी है। कम से कम एक से डेढ़ इंच की गुड़ाई जो है आप इसके अंदर कर दीजिए। देखिए मेरे पोट के अंदर जो है वो ज़्यादा प्लांट है तो ज़्यादा गुड़ाई मैं नहीं कर पाऊँगा, जितनी गुड़ाई आप कर सके उतनी कर दीजिएगा। ये देखिए, ध्यान रहे प्लांट की जो रूट है वो ज़्यादा डिस्टर्ब ना हो, इसीलिए एक डेढ़ इंच की जो गुड़ाई है वो काफ़ी रहेगी हमारे लिए। उसके बाद गुड़ाई होने के बाद गमले को अच्छी तरह से हिला लेंगे ताकि मिट्टी जो है वो सेटल डाउन हो जाए, इसके अंदर जो मिट्टी बनी है वो हाथ से तोड़ लेंगे। थर्ड नंबर पे हमें क्या करना है, कोई भी वर्मी कंपोस्ट या जो गोबर की खाद है वो मिला दीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपके पास पत्तों की खाद है तो वो आप इसके अंदर ज़रूर मिला दीजिए। अगर आप इसके अंदर पत्तों की खाद मिलाते हैं तो ब्लूमिंग जो है वो ज़्यादा होगी, क्योंकि गर्मियों में पत्तों की जो खाद होती है वो ठंडी खाद मानी जाती है। तो पत्तों की खाद अगर आपको मिल जाए कहीं से तो वो आप इसके अंदर मिलाएं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। मैंने भी जो है वो पत्तों की खाद ही मिलाई है इसके अंदर, ये आपको दिखाने के लिए मैंने। उसके बाद जो फोर्थ है हमारा, पानी डाल दीजिएगा। ये सारा काम करने के बाद आपको इसके अंदर जो है वो पानी डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ये देखिए पानी डल गया, धीरे धीरे सिप हो जाएगा। इसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट टिप्स है जो आपके dianthus flower को ब्लूम करने में आपकी हेल्प करने वाली है वो है इसको शेड में रखना है, ऐसी जगह जहाँ पे एक से दो घंटे की सनलाइट आती है। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। तो ये जब मैंने प्रून किया था उसके करीबन एक महीने के बाद का ये नज़ारा है, एक महीने के बाद का नज़ारा है। और एक महीने के बाद आप देख सकते हैं कि जो dianthus flower है उसके अंदर जो स्टैक है दोबारा ब्लूम बड़ी-बड़ी हो चुकी है और जो flower है वो भी हमारे काफ़ी अच्छे ब्लूम होने जो है वो शुरू हो गए हैं। ये देखिए आपको बिल्कुल नज़र आ रहा। तो ध्यान रखिए कि अब आप उसको डायरेक्ट सनलाइट के अंदर बिल्कुल भी मत रखिए, अपनी बालकोनी के अंदर लेके आए जहाँ पर अगर इसे पूरे पूरे दिन में अगर एक घंटे की भी धूप मिल जाए ना तो वो भी सफिशिएंट रहेगी। तो ये आपको दिखा रहा हूँ कि जहाँ से जिस एरिया से मैंने प्रून किया था वहाँ से न्यू न्यू ब्रांचेज जो है वो निकली हैं इसकी। ये देखिए, ये देखिए हर प्लांट के अंदर से न्यू ब्रांचेज आपको जो है वो नज़र आ रही होंगी। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा ब्लूम जो है वो मेरे प्लांट में, और मैंने कहा था कि इसमें मैंने तीन चार रंग के जो flower है वो ग्रो कर रखे हैं। तो एक से दो घंटे की सनलाइट के अंदर आप रखिए, बालकोनी में रखिए, डायरेक्ट सनलाइट से इसे बचाइए। तो उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching my video. We will meet in next video.